नमस्कार दोस्तों, Art Visual art में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। ज्योमेट्रिकल ड्राइंग की ये हमारी इलेवेंथ वीडियो है और इससे पहले हमने सौ क्वेश्चनों को सॉल्व किया है, जो कि आपकी कला अध्ययन एचपी बोर्ड के द्वारा जो आपकी बुक है सिक्स क्लास से लेकर टेंथ क्लास के जितने भी उसमें शॉर्ट एमसीक्यू क्वेश्चन जो बनते हैं उन उन्हीं पे बेस्ड ये वीडियो है, ये टेस्ट सीरीज़ है जो कि आपके आने वाले कमीशन डीएम जो ड्राइंग टीचर का जो कमीशन होने वाला है अभी आ, तो उसी के लिए जो जो शॉर्ट क्वेश्चन है उस पे बेस्ड ये वीडियो है। और इसके साथ साथ जो स्टूडेंट क्लास एट्थ के हैं, नाइन्थ के हैं और टेंथ के हैं, तो जो उनका जो ये न्यू पैटर्न जो आ, इस बार से या मतलब अभी से जो शुरू किया गया है शॉर्ट क्वेश्चन से संबंधित, तो उनसे भी संबंधित जो है यहाँ पे क्वेश्चन आपको मिलेंगे कि किस तरह से जो है अब आपको जो क्वेश्चन पेपर में छोटे क्वेश्चन वो आपको देखने को मिलेंगे, तो आपको कहीं ना कहीं इससे भी हेल्प आपकी हो सकती है। तो आइए अब हम स्टार्ट करते हैं अपने नेक्स्ट 101 यानी कि 101 क्वेश्चन से, जो कि आपकी परिभाषाओं से संबंधित है और जो कि बुक में जितना भी सिलेबस दिया गया है उसी से मैंने जो है शॉर्ट क्वेश्चनों को निकाला है, जो मुझे लगता है कि शायद इससे आने की संभावना है या इससे जो है क्वेश्चन इस तरह से या कोई भी क्वेश्चन है उसको जो है हम कितने तरीके से वो हमारे सामने जो है घुमा फिरा के आ सकता है। तो मैंने कोशिश की है कि चलो मैं उसको आपके सामने उस वे में लेके आऊँ। तो आइए अब हम स्टार्ट करते हैं 101 क्वेश्चन से। तो हमारा आज का पहला क्वेश्चन है कि एक चतुर्भुज के तीनों कोण क्रमशः 100 डिग्री, 48 डिग्री और बानवे डिग्री है, तो चतुर्भुज का चौथा कोण क्या होगा? तो आपको पता है कि चतुर्भुज में चार कोण होते हैं, ये सभी को पता है। तो तीन जो है आपको कोण दिए गए हैं, तो आपको चौथा कोण बताना बताना है। तो उसके ऑप्शन में है 120 डिग्री, 110 डिग्री, 100 डिग्री और 90 डिग्री। तो सबसे पहला आपको देखना है कि आपके जो चतुर्भुज होता है उसके चारों कोणों का योग जो है वो आपका होता है 360 यानी कि 360 डिग्री होता है। तो हमारे पास जो है इसमें तीन डिग्री, तीन तीनों कोनों का योग दिया गया है, तो एक कोण का हमने कैसे निकालना है, तो उसके लिए आपने क्या करना है, जो ये आपके पास 100, 48 और बानवे डिग्री जो दिया गया है उसको आपने प्लस कर देना है और उनको प्लस करके आता है आपका 240। 240 को आपने 360 से माइनस कर देना है, इनके घटा देना है, तो आपके पास आ जाएगा है 120। तो इस तरह से जो आपका चतुर्भुज का जो चौथा कोण होगा तो वो होगा 120 डिग्री। तो इस तरह से ऑप्शन नंबर ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं 102 क्वेश्चन पे। चतुर्भुज ए बी सी डी में कोण ए बी सी डी अनुपात एक अनुपात दो अनुपात तीन अनुपात चार में हो, चतुर्भुज के प्रत्येक कोण का माप क्रमशः कितना होगा? तो यहाँ पे भी आपको जो है वो अनुपातों में दिया गया है चतुर्भुज के चारों कोणों का, तो उसको आपने निकालना है कि उसमें जो उनके कोण है उनका माप क्या होगा। तो सबसे पहले आपको पता है, सबसे पहले आपने क्या कर देना है कि जो अनुपात में दिया गया है एक अनुपात दो अनुपात तीन अनुपात, इनको सबको आपने प्लस कर देना है, मतलब जोड़ देना है। तो ये होता है दस।
इसकी संख्या दस होती है। तो अब आपने क्या करना है कि जो हमारे पास चतुर्भुज के चारों कोणों का जो योग होता है वो होता है तीन सौ साठ डिग्री, और तीन सौ साठ डिग्री को अपना डिवाइड कर देना है दस से। साठ डिग्री जीरो से जीरो कट जाएगी तो आपके पास थर्टी सिक्स बच जाएगा। और उसके बाद अगर हम इसको टू से, फिर आप, आपने टू से इसको मल्टीप्लाई करना है, उसके बाद आपको छत्तीस को अगर हम टू से डिवाइड डिवाइड करेंगे, सॉरी मल्टीप्लाई करेंगे, थर्टी सिक्स को अगर हम टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास सेवेंटी टू आएगा, और अगर थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका वन ज़ीरो एट, और फोर से तो वन डबल फोर। तो इस तरह से जो ऑप्शन नंबर बी हमारे पास दिया गया है तो B is the right answer. तो आपने इसी तरह से जो है इन, इन क्वेश्चनों को ध्यान से देखना है, थोड़ा सा इसमें मैथ इस तरह से आपको भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो आइए अब हम बढ़ते हैं आगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। विषम कोण चतुर्भुज किसे कहते हैं? तो फ्रेंड्स इस तरह के जो ये शॉर्ट क्वेश्चन है ये देखने को बहुत ही सिंपल क्वेश्चन लगते हैं, लेकिन जब आपके सामने जो आपको जो है ऑप्शन दी जाती है वो बहुत ही टफ और बहुत ही घुमा फिरा के उसमें सिर्फ एक माइनर सी ही चेंज किया गया होता है, तो बस उस पर आपने फोकस करना है और उस, और उसी के बेस पे आपने आगे इसको सॉल्व करना है। तो आइए देखते हैं इसके जो ऑप्शन है कि विषम कोण चतुर्भुज किसे कहते हैं। जिस चतुर्भुज की कोई भी भुजा और कोई भी कोण बराबर हो। बी, जिस चतुर्भुज की कोई भी भुजा बराबर और कोई भी कोण बराबर ना हो। सी, जिस चतुर्भुज की कोई भी भुजा और कोई भी कोण बराबर ना हो। जिस चतुर्भुज की कोई भी भुजा बराबर व कोई भी कोण बराबर हो। तो इसमें से जो सही आंसर है आपका वो है आपका ऑप्शन नंबर सी कि जिस चतुर्भुज की कोई भी भुजा और कोई भी कोण बराबर ना हो उसे हम विषम कोण चतुर्भुज कहते हैं। तो इस तरह से ऑप्शन नंबर सी हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, जिस चतुर्भुज के आमने सामने की भुजाएं समानांतर और समान हो परंतु कोई कोण नब्बे डिग्री का ना हो उसको क्या कहते हैं। तो अब यहाँ पे आमने सामने की भुजा पूछी गई है, लेकिन वो कैसी है, समान तो है लेकिन वो कैसी है, समांतर है, समान भी है लेकिन नब्बे डिग्री का उसमें कोण नहीं है, मतलब कि वो थोड़ी सी तिरछी है, मतलब उसमें कोई भी है, कोई भी समांतर रेखा है उसमें दी गई है लेकिन वो नाइन्टी डिग्री के एंगल की नहीं है। तो ऑप्शन में है आपका आयत, उसको हम उसको हम क्या कहेंगे, तो आयत कहेंगे, समांतर चतुर्भुज कहेंगे, विषम कोण चतुर्भुज कहेंगे या समलंब चतुर्भुज कहेंगे। तो इसका जो सही आंसर है उसे हम कहेंगे समानांतर चतुर्भुज, मतलब क्योंकि उसके आमने सामने की भुजाएं कैसी है, समानांतर है और कैसी है, समान है, बेशक उसमें नाइन्टी डिग्री का एंगल नहीं है। तो इस तरह से ऑप्शन नंबर बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं वन जीरो फाइव पे कि समलंब चतुर्भुज किसे कहते हैं। ये छोटी छोटी डेफिनेशन है तो इससे ही आपको जो है घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो इसका जो ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है कि जिस चतुर्भुज की दो भुजाएं समलंब एवं समानांतर हो।
सेकंड, जिस चतुर्भुज की आमने सामने की भुजाएं समानांतर और समान हो। सी, जिस चतुर्भुज की कोई भी भुजा बराबर और कोण 90 डिग्री का बने। या डी, ऐसे कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है कि समलंब चतुर्भुज उसे कहते हैं जिस चतुर्भुज की दो भुजाएं समलंब एवं समानांतर हो। तो इस तरह से ऑप्शन नंबर ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं 106 पे कि जिस चतुर्भुज की कोई भी भुजा समान ना हो और सम, असमांतर हो उसे क्या कहते हैं। अब यहाँ पे भी क्या है कि समान नहीं है और कैसी है, असमांतर है, तो उसको हम क्या कहते हैं, ये सिंपल सा क्वेश्चन है। तो ऑप्शन में है कि विषम कोण चतुर्भुज कहेंगे या विषम बाहु चतुर्भुज कहेंगे या आसन्न सम चतुर्भुज कहेंगे या समलंब चतुर्भुज कहेंगे। तो जिस चतुर्भुज की कोई भी भुजा समान ना हो, मतलब उसकी कोई भी भुजा इक्वल नहीं है और असमांतर हो, मतलब वो छोटी बड़ी कैसी भी हो सकती है, तो उसे हम कहेंगे विषम बाहु चतुर्भुज। मतलब उसमें कोई भी, मतलब कि उसकी जो भुजाएं हैं वो अलग-अलग साइज़ की है, अलग-अलग तरह की है, तो उसे हम कहेंगे विषम बाहु चतुर्भुज। तो B is the right answer. Next है 107, आसन्न सम चतुर्भुज किसे कहते हैं। आसन्न सम चतुर्भुज जिसे जो है पतंग रूपी चतुर्भुज भी कहा जाता है, ये शायद हमने पहले पढ़ा भी था। तो यहाँ पे यही पूछा गया है, तो आपको पता होना चाहिए। तो ऑप्शन में है कि जिस चतुर्भुज के आमने सामने वाली भुजाएं बराबर हो, बी जिस चतुर्भुज के प्रत्येक कोण 90 डिग्री के हो, सी जिस चतुर्भुज की साथ वाली दो भुजाएं समान हो उसको, या डी जिस चतुर्भुज की आमने सामने वाली भुजाएं बराबर एवं कोण 90 डिग्री के हो। तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर सी कि जिस चतुर्भुज की साथ वाली, ओनली साथ वाली दो भुजाएं इक्वल हो, मतलब बराबर हो, उसे ही हम आसन्न सम चतुर्भुज कहते हैं। मतलब उसके आमने सामने की जो, उसके आमने सामने जो जो भी दो भुजाएं होगी वही आपकी इक्वल होगी। और तो, तो ये जो है पतंग रूप के समान या पतंग रूपी भी इसे कहा जाता है। तो ये वैसे भी आपको देखने को मिलेगी। तो नेक्स्ट जो आगे बढ़ते हैं वो सेम यही क्वेश्चन है, बस इसी को मैंने तभी मैंने इस चीज़ को लिया है कि ताकि आप अगर आपको ऐसा भी क्वेश्चन पूछा जाए तो आप इसमें कंफ्यूज ना हो। नेक्स्ट जो है 108 जो क्वेश्चन है हमारा कि पतंग रूपी चतुर्भुज किसे कहते हैं, तो वो है आपका आयत को बोलते हैं, आसन्न समचतुर्भुज को बोलते हैं, समलंब को बोलते हैं, विषमबाहु चतुर्भुज को बोलते हैं। तो इसका जो सही आंसर है आपको मैंने अभी बताया था कि जो पतंग रूपी चतुर्भुज होती है वो उसे कहते हैं आसन्न सम चतुर्भुज। तो क्योंकि वो पतंग के समान होती है और इनकी आमने सामने की जो है दो भुजाएं जो है वो इक्वल होती है। तो B is the right answer. Next है हमारा 109 कि जिस चतुर्भुज की साथ वाली दो भुजाएं समान और समान हो उसे क्या कहते हैं। ये भी सेम क्वेश्चन है, ठीक है, बट आपको क्वेश्चन जो कैसे घुमा के पूछा जाए, मतलब एक ही क्वेश्चन को किस तरह से आपको पूछेंगे। तो मैंने इस वे में ये यहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चन लिए हैं, एक ही क्वेश्चन पे बेस्ड है, बट उसको कैसे कैसे जो है घुमा फिरा के पूछा जा सकता है, तो इसीलिए मैंने लिया है। तो आपने कंफ्यूज नहीं होना है, क्वेश्चन को आपने ध्यान से समझना है और फिर आप जो है सारे आंसर इसके दे सकते हैं। तो इसका जो सही आंसर है कि सबसे पहले ऑप्शन है आयत, आसन, समचतुर्भुज, वर्ग और इनमें से कोई नहीं। तो इसका भी सही आंसर है कि साथ वाली दो भुजाएं समान हो उसे कहते हैं आसन समचतुर्भुज। तो B is the right answer. Next है हमारा और आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन, एक सीमा को मध्य में छोड़ दोनों के मिलाने से या दोनों को मिलाने वाली रेखा को क्या कहते हैं? मतलब एक सीमा को छोड़ मध्य में दोनों को मिलाने वाली रेखा को क्या कहते हैं, तो ये आपने बताना है। ऑप्शन में है समकोण चतुर्भुज, त्रिभुज, शीर्ष कोण, लंब और कर्ण। तो इसका जो सही आंसर है उसे कहा जाता है कर्ण। तो इस तरह से ऑप्शन नंबर डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये थी मेरी आज की टेन क्वेश्चनों की वीडियो। आई होप आपको समझ आ गई होगी। तो आइए अब हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टेन क्वेश्चनों के साथ। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।